जय माता की दोस्तों, कैसे हैं आप सब? खुश हैं, सुखी हैं, प्रसन्न हैं? खुश रहिए, सुखी रहिए, प्रसन्न रहिए। भक्तों, मैं आपको आज एक ऐसी बात बताने जा रही हूँ, पर उसके पहले मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अपने दोस्तों से भी शेयर कीजिएगा, क्योंकि जो बात मैं बताने जा रही हूँ वो यदि उनको नहीं पता है तो उनके लिए भी बहुत अधिक फ़ायदेमंद होगी। फ्रेंड्स, हाँ, आप किसी भी फंक्शन में जाते हैं तो लास्ट में वोट ऑफ thanks दिया जाता है। जो भी वहाँ पर आए हैं उन सबसे धन्यवाद कहा जाता है और उन सबको सॉरी भी कहा जाता है, क्षमा प्रार्थना भी की जाती है यदि कोई गलती हो गई हो तो। तो बताओ, जब हम किसी फंक्शन पार्टी में जाते हैं वहाँ पर हमें सॉरी, thanks सब कुछ बोला जाता है एंड ऑफ the function. तो जो इस संसार का पालनहार है, जो इस संसार को चला रहा है, क्या उनके लिए हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं बनती? क्या उनको हमें thanks नहीं बोलना चाहिए? क्या उनसे हमें क्षमा प्रार्थना नहीं करनी चाहिए? आप पूजा कर रहे हैं, पूजा के बीच में आपको किसी ने आवाज़ लगा दी, आपका ध्यान डाइवर्ट हो गया, ये आपकी गलती है। एक ऐसी गलती इनएविटेबल जिसको हम रोक नहीं सकते, हो गई गलती। पूजा के बीच में आपको छींक आ गई, this is also inevitable, natural है, आप रोक नहीं सकते, पर गलती तो गलती है ना। ऐसे ही पूजा करते करते आपके हाथ से, जैसे पूजा कर रहे हैं, गलती से पुष्प गिर गया, गलती से घंटी आप बजा रहे हैं माता रानी के या किसी भी देवता के बजा रहे हैं और वो गिर गई, तो कुछ ऐसी छोटी-छोटी सी गलतियां अनजाने में होती हैं, हम जानबूझकर नहीं करते हैं, जानबूझकर हम लोग हरगिज़ नहीं करते हैं, पर अनजाने में ऐसी छोटी-मोटी गलतियां हो जाती हैं, जिसके लिए यदि हम पूजा समाप्त होने के पश्चात क्षमा प्रार्थना कर लें तो ईश्वर भी हमें क्षमा कर देते हैं। जब हम किसी को सॉरी कहते हैं तो हमारा कितना भी बड़ा अपराध हो, एक बार को जिसको सॉरी हम कहते हैं उसका गुस्सा शांत हो जाता है। उस पर मैं ये नहीं कह रही भगवान हमसे नाराज़ हैं, मैं ऐसा कुछ नहीं कह रही कि भगवान हमसे गुस्सा है, नाराज़ हैं, नो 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 नो, ऐसा मैंने कुछ भी नहीं कहा, ना मैं ऐसा कुछ कह रही हूँ। बट you know, हमें अपने ड्यूटीज़, अपने फ़र्ज़ तो पूरे करने चाहिए ना।
तो दोस्तों, it is our duty to say thanks to the God and say sorry to the God. अनजाने में जो भी गलती हुई उसके लिए क्षमा कीजिए भगवान, और अनजा और बहुत बहुत धन्यवाद, मेरी उन गलतियों को नज़रअंदाज करके भी आप मुझे सब कुछ दे रहे हैं। तो मैं एक स्तुति बता रही हूँ आपके सामने, क्षमा प्रार्थना। हे माँ, मेरे द्वारा दिन रात सहस्त्रों अपराध होते हैं। मैं आपकी दासी हूँ या मैं आपका दास हूँ, ऐसा समझकर मेरे अपराधों को क्षमा कीजिए। हे परमेश्वरी, मैं आवाहन नहीं जानती, विसर्जन नहीं जानती, पूजन नहीं जानती। मैंने जो मंत्रहीन, भक्तिहीन और क्रियाहीन पूजन किया है उसको वो आपकी कृपा से पूर्ण हो। सैकड़ों अपराध करके भी जो आपकी शरण में जगदम्ब कहकर पुकारता है उसे वह गति प्राप्त होती है जो ब्रह्मा आदि देवताओं को भी सुलभ नहीं। हे माँ, मैं अपराधिनी हूँ, या आप ऐसे भी कह सकते हैं, हे माँ मैं अपराधी हूँ। हे माँ, मैं अपराधिनी हूँ, किंतु इस वक्त दया की पात्रा हूँ। भूल से, अज्ञान से अथवा बुद्धि भ्रांत होने की वजह से मैंने जो कुछ भी न्यूनता या अधिकता कर दी है उसके लिए क्षमा कीजिए। हे सच्चिदानंद परमेश्वरी, हे जगन माता कामेश्वरी, आप प्रेम पूर्वक मेरी इस पूजा को स्वीकार कीजिए। हे सुरेश्वरी, आप गोपनीय से गोपनीय वस्तु की रक्षा करने वाली हैं। मेरे निवेदन किए हुए इस जप को ग्रहण कीजिए। जय माता की। दोस्तों, आप इसको बोलिए और बाय चांस आप इसको याद नहीं कर पा रहे हैं, बोल नहीं पा रहे हैं, तो आप मेरा ये वीडियो चलाकर भी सुन सकते हैं आपकी पूजा आराधना के अंत में। जय माता की।